हमारी मेन कारेक्टर का एक साथ दो लोगों के साथ अफेर हो जाता है पर ये दोने एक दूसरे के बहुत ये अच्छे फ्रेंड्स थे प्रॉलम तब आई जब वो प्रेंग्नेंट होगे हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको इंडिंग बिगिनिंग्स ये 2019 की एक हॉलिवट मूवी एकस्पेंड करने वाला हूँ ये एक बहुत ही कॉंप्लेक्स मैसेज के साथ आती है तो अंतर इस वीडियो को जरूर देखेगा अब बिना अगजिदेरी के ब्रेक लेना चाहती थी सिस्टर के घर वर वर भी उसकी छुटी सी बेटी है जिसे राफनी का आना बहुत अच्छा लगता है लोगों में घुल मिलने की कोशिश करती है पर रात में उसे बहुत रोना आता है वो उपने बॉइफ्रेंड को अभी भी मिस करती है वो पहले आर्ट गैलरे में काम करती थी उसे पेंटिंग विगरा है इस अब चीज़े बहुत ही अच्छी लगती है तो एक क्लास उने जॉइन किया है जहाँ पर उसके कुछ फ्रेंड्स है इंफ्रेंड्स से उसने बात की कहा मुझे लगा था कि मैं उसे शादी करूँगे हम हमेशा एक साथ रहेंगे उसके अब लगने लग क्या था कि वो भी अपनी मदर की तरह पूरी लाइफ सिर्फ प्यार ढूणने में बिता देगी उसकी मदर ने जब डिवास लिया तो उसके बाद उसके बहुत सरे बाइफरेंड थे कभी भी एक जगा पर वो सेटल नहीं थी अब डैफनी डिसाइड करती है डेटिंग से वो सिक्स मन्स के लिए ब्रेक लेगी अपना फ्रीडम वो एंजाइ करेगी वो आजकल फिर से न्यू जॉब ढूणने की ट्राय करती है पर कहीं भी उसे जॉब नहीं मिलता अब क्रिस्मस आ चुका था तो अपने मदर से वो मिलने के लिए मदर का अब और एक न्यू बाइफरेंड है मदर को लग रहा था कि डैफनी अब भी अपने बाइफरेंड के साथ है और वो नहीं आया डैफनी जब उसे बताती है तो मदर ने कहा कि मुझे लगाई था कि वो तुमारे लिए परफेक नहीं है जैसे फायर एक रिलेक्शनशिप में होनी चाहिए इससा उसमें कुछ भी नहीं था इसी बात पर सोचते हुए डैफनी को अपने बॉइफरेंड का और उसका एक फ्लेश बैक याद आया उसे लगता था कि उनकी रिलेशनशिप एक ओल्ड कपल की तरह हो गई है वो कभी न्यूज चीज ट्राय नहीं करते है 31 डिसेंबर को डैफनी के सिस्टर ने एक पार्टी रखी थी डैफनी के कोई भी फ्रेंड्स नहीं तो अकिली खड़ी थी तब इसके पास फ्रैंक आ गया अपने आपको उसने इंट्रोडूस कर वाया वो बुचता है तो मैं आग कर क्या रही हो डैफनी ने कहा कि मैं जरा ब्रेक ले रही हो फ्रैंक ने बुचा कि तुम किस से छूप रही हो डैफनी सिब चाहती थी कि फ्रैंक उसे अकिला छोड़ दे पर फ्रैंक जरा दूर जाकर उसे बात करता है वो बहुत ही फणी और चार्मिंग था पर डैफनी ब्रेक पर हैं, तो जादो उससे बात नहीं करती है आगे बाटी में, वो हमारे और एक main character Jack सी मेरी Jack से पहले डैफनी ने बात की थी उसे पता था कि Jack एक writer है Jack भी डैफनी को देखते हो ए पहचान गया उसे पता था कि डैफनी आर्ट में कुछ काम करती थी बातों बातों में डैफनी के थी कि वो अपनी सिस्टर के साथ रह रही है पिर उसके बॉआ फ्रेंड के साथ उसका जो भी सब होा था इस सारी बाते उसने जैक को बता दिये उसे अल्डेडी पहचान दी थी उसे बात करने उसे बहुत easy लगा जैक डैफनी को समझाता है तुम अपने आपको बुरा फिल करा रही हो तुम्हे लगता है कि तुमने कुछ गलत किया पर इसा कुछ बही नहीं होता हम अगर खुत के बारे में सोचे तो हमें हमेशा लगता रहता है कि हम बुरे है पर इसा कुछ भी नहीं होता डैफनी को जैक की बाते बहुत अच्छी लगी थी अगले दिन मौर्णी में फ्रैंग ने डैफनी को मैसेज किया उसने उसे गम के गाने भेज दिये थे डैफनी ने पूछा कि तुम नंबर कैसे मि कि डैफनी करती है कि आज कल में कुछ भी ड्रिंग नहीं कर रहे हैं पर तुम्हें कंपनी देने के लिए मैं आ सकती हूं इनकी फिर डैफनी ने क्लेयर कर दिया कि सिर्फ एज़रेंडी डैट पर जा रहे हैं डैट पर जैक डैफनी से कहता है तो मुझे बहुत ही अलग उसने दिखाया जैक करता है कि तुम बहुत ही अमेजिंग हो यह जब बात कर रहे थे तभी डैफनी को फ्रैंक का मैसेज आता है उसनों से मिलने के लिए बुला है फिर जगा फिक्स करकर फ्रैंक और डैफनी अगले दिन मिले उससे कहता है तुमने मुझे बहुत दर्द प कर सकते हैं उसने का मुझे तुम दोनों से बात नहीं करने चाहिए वह यहां से जाने वाली थी इससे पहले एक दूसरे को हग कर दिया और डायरेकली किस करने लगे इन दोनों की फर्स मिटिंग से एक दुसरे में एट्रेक्शन बहुत ही पावर्फुल था तो डायरेकली इंटिमेट हो जाते हैं अगली दिन डाफनी को जैक का मेसेज और उसमें लिखा था कि फ्रैंग और मेरी बात हुए सब कुछ ठीक हे जादा वरी मत करो डाफने फिर फ्रैंग से बुश्ति है तुमने उससे क्या बता है फ्रैंग करता है उसे जादा कुछ पता नहीं है डा जैक के पास डेट पर आगी ये दोनों रेलाइस करते हैं कि जब एक साथ होते हैं तो बहुत ही कमफरड़िवल होते हैं बहुत सारी बाते करते हैं दोनों को स्मोकिंग अच्छी लगती है डाफनी ने चैक से पुछा तुम और फ्रैंग के दोनों कैसे दोस्त हो जैक करता है क उसके वज़े से पूरी तरीके से बरबात होके इन दोनों को एक्च्छल में एक दुसरे के साथ करनेशन महसुस हुआ था तो आज रात दोनों इंटिमेट हो जाते हैं अगली दिन डैफनी अपने नीश को जब स्कूल से घर लेकर आई तो उसकी सिस्टर उसके हजबन में डैफनी बहुत दिनों से उनके घर पर रह रही है इसे इस्टर के हजबन को अच्छा नहीं लगता डैफनी ने सब बात सुन ली थी उसके एकस वाइफरेंड ने उसे मैरेज प्रोपोजल के लिए रिंग दी थी इसे सेल करकर जो भी पैसे आते हैं इसे रेंड पर हाउस ल इसके लिए रेडी नहीं थी इसी वज़े से उनका ब्रेक अप हो गया अब अगले कुस सीन्स में हम देखते हैं डैफनी और जैक के रिलेशन्शिप आगे बढ़ रही थी एक दिन फ्रैंक का उसे मैसेज आता है कहता है तुम तो अच्छी तरीके से मूँ आन कर चुकी हू डैफनी कहती है मैं प्रोसेस में हूँ, डैफनी लिखती है कि मैं तुम्हारे बार में सोच रही थी है। अब कुछ दिनों के लिए जैक जरा काम से बाहर जाने वाला था। जैक का डॉक कहा रहेगा, यह एक प्रॉल्म था तो डैफनी कहती है तुम्हारे यहां आकर रह सक लिगास네요 ऩो पर कमई पार्मेंट इसरों थोड़ी दर में फिर से वह वापजाय। यह दोनों इसक्वास के दो कुण सबस्सक्राइन किस करने लग गया वहीं पर इंटिमेट हो जाते हैं ने डैफनी से पूछा किया तुम मेरे साथ चल सकती हो डैफनी ने भी इसके लिए हा कह दिया यह दोनों फिर बहुत सारे अलग अलग प्लेसे उसकों में एक दूसरे के साथ एंजॉय किया एक रात डैफनी को पार्टी प कर रहा है यह बात उसे सही नहीं लगती है उसमें उसे कंफरंट किया फ्रैंग ने कहा कि मुझे फाइट मत करो हमारी रिलेशंचिप इतने अच्छे चल रही है इसे बरबात क्यों करना इस तरीकी की फ्रैंस की आदोत की वज़े से डैफनी उसके साथ रह नहीं सकती है तो चली जाती है सारी सिचुएशन को लेकर डैफनी ने अपने फ्रैंड इंग्रिद से बात की इंग्रिद पुछती कि यह सब हुआ कैसे डैफनी ने का कि वही तुगशन है यह सब हुआ कैसे अपने इक सिन में देखते हैं इजाएक अपने ट्रिप से वापस आ गया था चंग हो गई थी तो यही कोवरकर उसे अपने घर लेकर गया था उसने उसे जबर्दस्ति करने की कोशिश की थी पर डैफनी ने उसे रोक लिया था उस इंसलेंट के बाद वो डिस्टब हो गई थी पर आज राद उसको और करके आखों में आखे डार कर उसो डरा देती है आज कल जैक के साथ उसके रिलेशनशिप अच्छी चल रही थी एक दिन उसे ज़रा अजीब लगने लगया तो उसने प्रेगनेंसी टेस्ट करवाई तो एक पॉजिटिव आती है वो घर पर आई तो जैक उसे गया था कि मुझे एक अलग कंट्री में एक बहुत ही अच्छ उसे पता नहीं था कि बेबी किसका है जैक इस बात से बहुत हर्ड हो गया उसे घर से निकाल देता है डैफ ने अपने फ्रेंड इंग्रीद के पास आई उसे सब को चीज़े बता देती है उसे समझ में ने आता कि इस बेबी को उसे रखना चाहिए या अबाट करना यह बेबी हमेशा पूरी लाइफ तुमसे प्यार करता रहेगा यह बार डैफनी को समझ में आए और वो डिसाड करती है किस बेबी को रखने वाली है इसके बाद वो जैक से मिले उसने का मैंने लाइफ में लोगों को बहुत हर्ट किया है अब वो किसी को भी हर्ट नहीं कर आज कर डैफनी चुटे बच्चों को देखती है उसे बहुत अच्छा लगता है अपनी नीज के साथ जो भी और टाइम स्परेंट करती थी वो भी उसके लिए स्पेशल था नेकसे में देखते हैं उसकी मदर का जो एक्जिस्टिंग बाइफरेंड था उसके साथ शादी कर लेती है डैफनी सब लोगों से दूर एक जगा पर बैटी हुई थी तो उसके पास उसकी मदर आए उसे कहती है तुम्हें लग रहोगा कि मैंने लाइफ में बहुत सारी मिस्टिक्स की है मैंने जो भी किया अपने लिए अलग लग लाइफ पार्टनर ढूनती रही मैंने सि यह बहुत इंपॉर्टन था डैफनी ने अब अपनी मदर को माफ कर दिया था वो एक दिन अपने ओल जॉब पर कॉल करती है उसने जो भी सिच्वेशन थी यह सही से समझा दिये वो जॉब उसे फिर से वापस मिल जाता है और इसके बाद थोड़ा डाइम बीच चुका है बहुत दिनों बाद एक दिन शॉपिंग करते उसे फ्रैंक मिला फ्रैंक उसे देखकर बहुत ही सप्राइज था बहुत सकल किसी और के साथ है पर डैफनी को मैसेज करकर एक जगा पर मिलने के लिए बुलाता है उसने बूचा कि क्या ये बेबी मेरा है डैफनी कहती है कि मे एकस बॉइफरेंड को लेटर लिखा अब इतने सारे टाइम के बाद वह फाइनली मुवान कर चुकिया है वह एक दिन जब उनी मदर के साथ थी तो मदर ने कहा तुम मेरे साथ आकर रह सकती हो मुझे तुम्हारा खया लगना है तुम्हारे बेबी को समालना है अपनी मदर को बहुत अच्छा लगा इस बात के लिए मान गई वह गवी लाइफ में सेटल नहीं थी एक मुवेंट पर उसे कुछ अलग चीज़ चाहिए तो एक मुवेंट पर अलग पर अब उसने रिलाइस किया है यह जिस मुकाम पर हो है वही ठीक है वह इससे भागना नहीं चाहती आगी की लाइफ भी अच्छी होगी वह इस मुमेंट में खुछ थी इसे के साथ मुवी एंड हो जाती है इस मुवी में डैफनी को लगता था कि उससे सचा प्यार कोई भी कर नहीं सकता उसकी सिस्टर मजर उसके बाइफ फ्रेंस कोई भी उसके लिए हेलफुल नहीं है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरूर कर देजेगा यह बहुत सारे मुवीज लेकर आदे रहे तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर देजे और बेल नोटिवेशन आइकोन नहीं मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नम्रू के साथ तके लिए थैंक्यू